जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV India.
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
आज बात एक रुपए के नए नोट की। जल्द ही एक बार फिर आपके हाथों में एक रुपए का नया नोट आने वाला है। सरकार ने इन संबंध में सभी तैयारियां पूरी कर ली है। सात फरवरी को सरकार की ओर से जारी की गई अधिसूचना में कहा गया है कि वित्त मंत्रालय इसकी छपाई करने के लिए सभी तैयारियां पूरी कर चुका है। इस एक नए रुपए के नोट में वाटरमार्क भी होगा। वहीं बताया जा रहा है कि इस नोट में कई ऐसे फीचर्स डाले गए हैं जिससे सुरक्षा को बनाया जा सके। भारतीय रिजर्व बैंक की वेबसाइट के अनुसार इस नोट की छपाई को पहली बार 1926 में बंद किया गया था क्योंकि इसकी लागत ज़्यादा आ रही थी। इसके बाद इसे 1940 में फिर से छापना शुरू किया गया जो उन्नीस सौ चौरानवे तक जारी रहा। इसके बाद पुनः वर्ष 2015 में इसकी छपाई शुरू की गई। अब आपको बताते हैं कि आखिर क्या है फीचर्स, नए फीचर्स इस नए नोट में। इस नोट की लंबाई होगी लगभग 9.7 सेंटीमीटर और चौड़ाई होगी 6.3 सेंटीमीटर। एक रुपए के नए नोट पर सबसे ऊपर हिंदी में लिखा होगा भारत सरकार और वहीं नीचे अंग्रेजी में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिखा होगा। इस नोट पर रुपए के सिक्के का निशान भी होगा जिस पर वाक्य सत्यमेव जयते लिखा होगा। नोट के ऊपर हिस्से में भारत सरकार और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बाद वर्ष 2020 भी लिखा होगा। नोट में दाहिनी तरफ नीचे की ओर काले रंग से नोट का नंबर लिखा होगा जिसका क्रम बाएं से दाएं की ओर बढ़ते हुए होगा। इस नोट पर वित्त सचिव अतनु चक्रवर्ती के साइन होंगे। ये साइन हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में होंगे। भारत एक कृषि प्रधान देश है, ऐसे में नोट में अन्न का प्रतीक होगा। पंद्रह भाषाओं में रुपए की कीमत लिखी होगी। इनमें तेल प्लेटफॉर्म सागर रत्न का प्रतीक भी बना हुआ है। पहले तीन नंबर और शब्द आकार में एक समान होंगे। इस नोट का रंग सामने से गुलाबी हरा होगा जबकि पीछे कई रंग मिले हुए होंगे। एक रुपए के नोट में कई वाटरमार्क होंगे जिसमें सत्यमेव जयते के बिना अशोक स्तंभ लिखा होगा। नोट के बीच में अंकों में एक लिखा होगा जिसमें गौर करके ही पहचाना जा सकता है। इसके बाद भारत भी लिखा दिखाई दे सकता है। आपको बता दें कि इस नोट की एक सबसे खास बात यह है कि इसे अन्य भारतीय नोटों की तरह भारतीय रिजर्व बैंक जारी नहीं करता है, बल्कि इसकी छपाई करवाई जाती है भारत सरकार के द्वारा ही। साथ ही आपको बता दें कि एक रुपए के नोट पर वित्त सचिव का हस्ताक्षर होता है, ना कि अन्य भारतीय नोटों के समान रिजर्व बैंक के गवर्नर का। वर्ष 2020 के एक रुपए के नोट पर वित्त सचिव अतनु चक्रवर्ती का हस्ताक्षर होगा। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो MTTV INDIA के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।